Hello everyone, welcome back to your YouTube channel for Creative Studies. आज इस सेशन के माध्यम से हम लोग देखेंगे टर्म इन एग्जाम रिजल्ट के बारे में। ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिसके टर्म इन एग्जाम दिसंबर 2021 के रिजल्ट्स अभी तक ऑल सब्जेक्ट के अपडेट नहीं हुई है, तो उसको क्या करना होगा। और जून 2022 सेशन वाले का भी कुछ स्टूडेंट का रिजल्ट आ चुकी है और बहुत सारे स्टूडेंट का अभी तक एक भी सब्जेक्ट का अपडेट नहीं हुई है, तो उनके लिए क्या करना होगा। ये सेशन दोनों सेशन के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा, चाहे दिसंबर सेशन के हो या दिसंबर या जून सेशन के हो, दोनों के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होगी। तो आप सभी ध्यानपूर्वक सुनना। और मैं बता दे रहा हूँ दिसंबर 2021 वाले के लिए ये इंपॉर्टेंट क्यों रहेगा। जैसे कि कोई बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिसका अभी तक दिसंबर 2021 वालों का रिजल्ट्स कुछ सब्जेक्ट के पेंडिंग है और आप यदि एक्शन अभी नहीं लोगे तो आपको दिक्कत होने वाली है। वो दिक्कत क्या होगी, आपके जैसे जितना लेट करोगे इग्नू वाले उस उस पर बहुत सारे लोड्स आते जाएंगे और आपका लास्ट में क्या करेगा, बिना कॉपी चेक किए हुए, सही तरीके से कॉपी चेक किए हुए आपके मार्क्स अपडेट कर देंगे। या तो कभी कम हो सकता है या तो ज़्यादा, यानी कि ओवर मार्क्स, तो कुछ भी हो सकता है। तो आपको ये एक्शन लेना ही होगा। बहुत ऑलरेडी काफ़ी लेट हो चुकी है, तो आपको एक्शन लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो मैं इस सेशन के माध्यम से आप सभी को बताऊंगा कि क्या करना होगा, ठीक है। और जून 2022 सेशन वाले वो ध्यानपूर्वक आपको भी यही करना है, लेकिन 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 फिर से मैं बोल रहा हूँ, आपको ध्यानपूर्वक देखना होगा और थोड़ा सा इसका थोड़ा सा एक्स्ट्रा करना होगा, ठीक है। करना तो एक ही है, लेकिन आप सबसे पहली बात तो आप दोनों के दोनों सेशन वाले ध्यानपूर्वक सुनना, ऐसा ना करना कि हर बार में गड़बड़ कर देना, ठीक है। मैं देखिए, मैं धैर्यपूर्वक से खुद से अच्छा से पेशेंस के साथ मैं एक्सप्लेन करता हूँ, आप सभी को पता ही होगा। हड़बड़ ना करना है, क्या जाएगा, एक दो मिनट एक्स्ट्रा जाएगा, ठीक है। तो हड़बड़ नहीं करना है क्योंकि फ्यूचर आपका है, ठीक है। तो अपने फ्यूचर के लिए कम से कम दो मिनट तो दे ही सकते हो। तो आप सभी को मैं एक एक करके अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करूंगा और साथ साथ सही क्या क्या हो सकता है आपकी दिक्कत आपके फ्यूचर में वो भी बता दूंगा, ठीक है। तो मैं ये कह रहा हूँ दिसंबर 2021 वाले अभी जैसे ही ये सेशन कंप्लीट होगा आप उसको अप्लाई ज़रूर करना, और जून वाले आपको भी मैं बताऊँगा, आप ध्यानपूर्वक पहले सुन लो क्या करना, लेकिन उसके लिए भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो ध्यानपूर्वक चलिए सुनिए, चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। जैसा कि ये ये सेशन आपका जो है ना रिजल्ट के बारे में, अभी जैसे कि जून वाला भी रिजल्ट स्टार्ट हो चुकी है और दिसंबर वाले का कुछ कुछ स्टूडेंट का एक से दो सब्जेक्ट का अभी तक नहीं आई हुई है, तो उसके लिए भी एक ही चीज़ का एक्शन लेना होगा और बस थोड़ा सा डिफरेंट थोड़ा सा एक्स्ट्रा करना होगा जून वाला का। तो अभी दिसंबर वाले सेशन का सबसे पहले आपको जो ना अभी के अभी एक मेल करना होगा। और आप सभी जो है ना बोलते हो कि सर मैं मेल करता हूँ, मेल करती हूँ, लेकिन मेरा कोई रिप्लाई नहीं आता, मेरा कोई एक्शन ही नहीं लेता, मेरा कोई काम ही नहीं करता है। अरे जब मैंने बहुत सारे स्टूडेंट का मतलब मेल देखा कि आप मेल क्या किए हो, मेल में क्या लिखे हो, क्या क्या दिए हो मेल में, मैंने उस पर देखा अरे आप तो कुछ दिए ही नहीं, कुछ किए ही नहीं, तो आपको एक्शन क्या लगा, रिप्लाई क्या देगा।
आप जब तक नहीं उसको सारा का सारा चीज़ें बताओगे, सब कुछ सही तरीके से नहीं बताओगे, आपको कोई एक्शन नहीं लेने वाली है। इतना टाइम नहीं है किसी के पास कि आपका एक डिटेल एक एक करके सर्च मारे और ढूंढे। आपको खुद से उसका काम निकालने के लिए सारा का सारा चीज़ें उसको प्रोवाइड करना होगा, उसके बाद आपको एक्शन लेगा। ये बात आप मान लो, ठान लो, आपको सब कुछ आप प्रोवाइड कर दो, उसके बाद आपका एक्शन क्यों नहीं लेगा? लेगा, जरूर लेगा। और मैं इस सेशन में जो है वही मेल करके आपको दिखाऊंगा कि क्या-क्या चीज़ें आपको मेंशन करनी पड़ेगी, आपको जैसे कि रिप्लाई जल्दी आएगा और आपका काम जल्दी होगा। तो मेल करने का तरीका अलग होती है, तरीका सीखिए, ठीक है, और आपका जल्दी जल्दी अपडेट हो जाएगी। तो सबसे पहले मैं मेल की ओर चलता हूँ, चाहे दिसंबर हो चाहे जून हो, दोनों के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, सेम रहेगा, थोड़ा सा बस थोड़ा सा अलग करना होगा, ठीक है। चलिए सबसे पहले मेल की ओर, किसको मेल करना है, क्या मेल करना है, क्या टैग देना है, क्या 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 अपना पर्सनल डेटा देना है, सब कुछ मैं बता रहा हूँ एक एक करके। चलिए सबसे पहली बात मेल की ओर चलते हैं हम लोग। जैसे देखिए मैंने मेल अपना तैयार कर लिया है, किस तरह से क्या डिजाइन करना है, क्या क्या लिखना है, क्या क्या मेंशन करना है, इसको मैं दिखा दे रहा हूँ। आप इसको स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, या तो मैं ऑलरेडी इसको जो है कॉपी करके आपको टेलीग्राम चैनल पे अपना पोस्ट कर दूंगा, वहाँ से कॉपी करके आप सभी अपना अपना यहाँ जो है ना डाटा जो है वो अपना डाल देना, आस, आसान तरीके से हो जाएगा। देखिए जो मैं कर रहा हूँ वो अभी वैसे सेम टू सेम करना, ठीक है। तो दोनों सेशन वाले कर सकते हैं। यहाँ देखिए मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ फ्रॉम में एक एक करके मैं बता दे रहा हूँ। फ्रॉम में तो यहाँ अपना ईमेल आईडी आएगा, यहाँ पे अपना आएगा, और यहाँ टू पे जो है किसको सेंड करना है उसके बारे में बता रहा हूँ। इसमें दो मैं दो मैं ईमेल दे रहा हूँ, ईमेल आईडी दो दे रहा हूँ, ठीक है। आपको करना क्या है, एक एक करके दे देना है, इसको एक करना है, एक इसको एक कर देना है, ठीक है। सेम टू सेम कर देंगे तो खुद हो जाएगा। उसको देखिए दो ईमेल आईडी दे रहा हूँ, इसमें जैसे कि बीडीपी के बारे में दे रहा हूँ, बीडीपी रिजल्ट के बारे में, एससीडी गवर्नेंस का दे रहा हूँ, ये दोनों के दोनों आपको रिजल्ट मतलब कि हेल्प दे देगा। उसके बाद ठीक है ना, आप दोनों को मेल करना, मैं इसको दोनों को दोनों मेल जो आईडी वहाँ पे टेलीग्राम में भी पोस्ट कर दूंगा, और यहाँ सब्जेक्ट में अपना दे देना टर्म एग्जाम रिजल्ट्स के बारे में, ठीक है। उसके बाद आप देखिए क्या क्या लिखने हैं, जैसे कि आपको रिस्पेक्टेड सर मैम, ये जरूर लिखना, रिस्पेक्ट दोगे रिस्पेक्ट मिलेगा, सबसे बड़ी बात, ओके। उसके बाद हम क्या क्या लिखें आप ध्यानपूर्वक सुनिए, और क्या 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 मेंशन करना आपको भी वो ध्यानपूर्वक सुनना, दोनों सेशन वाले। जैसे I have appeared in December term exam 2021 examination, इसमें क्या करना है, जैसे कि तो लिखे हैं, जैसे अगर दिसंबर 2021 वाले के हैं तो आपको ये लिखना है, अगर जून वाले हैं तो अपना यहाँ जून दे देना, उसके बाद यहाँ 2022 दे देना है, ठीक है। उसके बाद I have given my examination form, यहाँ पे अपना जो ना जो भी प्रोग्राम के हैं, प्रोग्राम के हैं आप ये चाहे मान के बी ए जी के हैं, बी कॉम जी के हैं, बी एस सी जी के हैं, एम कॉम के हैं, जो भी एम ए के हैं, जो भी हैं, उसके बाद अपना ईयर दे देना, जैसे B A G second year, B A G third year, या M com first year, M com second year, M A first year वगैरह जो भी हैं वो अपना मेंशन कर देना, ओके। उसके बाद फ्रॉम, फ्रॉम एग्जामिनेशन सेंटर को, सेंटर अपना सेंटर यहाँ दे देना, सेंटर, उसके बाद सेंटर कोड दे देना है, सेंटर, सेंटर दे देना है यहाँ पे, ठीक है। आपका जो सेंटर था सेंटर नेम देना, उसके बाद फ्रॉम यहाँ सिटी का नाम दे देना है, कौन सा सिटी में, जैसे आप कोलकाता में दिए, दिल्ली में दिए, पटना में दिए, जहाँ भी दिए अपना सेंटर कर देना। उसके बाद यहाँ पे क्या कहता है, देखिए यहाँ पे आगे है जैसे कि विद इनरोलमेंट नंबर, अपना इनरोलमेंट नंबर जरूर मेंशन करना, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है।
अपना एनरोलमेंट नंबर यहाँ पे मेंशन करना है, ठीक है। उसके बाद I gave my examination for subject code, यानी सब्जेक्ट कोड यहाँ डाल देना है। सब्जेक्ट कोड डालना वही सब्जेक्ट कोड जो सब्जेक्ट का अभी तक अपडेट नहीं हुई है, ऐसा नहीं कि सारा का सारा सब्जेक्ट कोड डाल दिए, आप वही सब्जेक्ट डालना जिसका अपडेट अभी तक नहीं हुई है उसको डाल देना। एंड ऑन डेट, आपका जो उस हॉल टिकट में आपका डेट मेंशन होगा कि कब किस डेट को इस सब्जेक्ट का एग्जाम हुई थी, तो उसका डेट मेंशन कर देना है। On however my marks the same have not been updated yet, ये सब आपको लिख देना है। पोर्टल, ये सब तो सेम टू सेम आपको एग्जाम का देना है। उसका result many student are out for, यानी अपना जो आपके सेंटर के एग्जाम्सन बहुत सारे स्टूडेंट का आउट हो गया है, रिजल्ट का मतलब अपडेट कर दिया गया, लेकिन मेरा नहीं हुआ, इसलिए अपना यहाँ अपना जो सेंटर कोड दे देना है जो सेंटर में आपको दिए थे। जैसे आपका अगर कोई सेंटर है कलकत्ता के हैं, पटना के हैं, वहाँ का आपका हर एक सेंटर का एक कोड होता है, ठीक है, तो उस कोड को यहाँ मेंशन कर देना है। तो आपको सेम टू सेम अप्लाई कर देना, उसका thank you तक लिख देना। आपको सेम टू सेम इस तरह से अप्लाई करेंगे तो आपको ज़रूर एक्शन लेगी। मैं फिर से बता रहा हूँ, इसी में आप जो जून वाले सेशन करना क्या है, यहाँ पे जून दे देना और ट्वेंटी ट्वेंटी टू दे देना है, बाकी सब सेम है। ओके, और देखिए, और मैंने क्या बोला था, जैसे कि दिसंबर वाले सेशन का जो है ये तो सेम टू सेम अभी के अभी अप्लाई करेंगे, और जून वाले के लिए थोड़ा सा बोला था मैंने वेट करने के लिए। वो वेट इसलिए क्या करने के लिए बोला था क्योंकि अभी जो है ना बस लगभग दस रोज, दस आई थिंक टेन डेज हुआ है एग्ज़ाम ख़त्म होने का, एंड होने पर, जून 2022 वाला का पाँच सितंबर लास्ट डेट था। ओके, तो अभी पाँच से दस दिन ही हुई है एग्ज़ाम ख़त्म होने का, तो कम से कम उसको forty two forty five days चाहिए ही चाहिए रिजल्ट्स के लिए। तो आप सभी अगर हड़बड़ करेंगे तो गड़बड़ होगी। आपको करना क्या है, थोड़ा सा वेट करना है, ठीक है। अभी पाँच से दस दिन ही हुई है और आपके मतलब कि बाईस मार्च से स्टार्ट हुई थी, सॉरी बाईस अप्रैल से, बाईस जुलाई से, बाईस जुलाई से आपका एग्जाम स्टार्ट हुई थी, तो थोड़ा सा उसको समय दीजिए। और बहुत सारे स्टूडेंट का ऑलरेडी रिजल्ट अपडेट हो चुकी है, तो आपको करना है थोड़ा सा और वेट कीजिए, उसके बाद आप सेम टू सेम अप्लाई करना। जैसे आपका एग्जाम जैसे आपका स्टार्ट में ही था, उसके अगर 45 डेज कंप्लीट हो जाते हैं तो आप उस सब्जेक्ट के लिए अप्लाई कर दो ऐसे। लेकिन मैं कहूँगा आप थोड़ा सा वेट करेंगे। और बहुत सारे स्टूडेंट बोले सर मेरा यहाँ एडमिशन लेना, वहाँ एडमिशन लेना, यार ऐसे नहीं होता है, उसको भी समय चाहिए। आप एक स्टूडेंट नहीं हो, बहुत सारे स्टूडेंट और इंडिया में उसका सेंटर है, तो थोड़ा सा समय चाहिए उनको भी। तो आप यदि हड़बड़ करेंगे तो गड़बड़ हो जाएगी। तो प्लीज़ कम से कम 45 डेज उसको चाहिए ही चाहिए। अगर 45 डेज आप पार कर जाती है तो आप ज़रूर एक्शन लीजिए, मैं ये कहता हूँ, मैं यही कहूँगा और मैं आपके साथ हूँ, ठीक है। कम से कम उसको 45 डेज दीजिए। और दिसंबर वाले का तो 45 क्या है, उसका 90 डेज हो जाएगी, हो गया है, तो आपको ये एक्शन अभी के अभी लेनी है, ठीक है। तो आप ज़रूर अभी अभी के अभी एक्शन लीजिए, मैं इसका पेस्ट कर दूंगा वहाँ पे, तो आप सभी वहाँ से जाके पेस्ट कीजिए, फटाफट कीजिए, ओके, देरी नहीं कीजिए आप। उसके बाद जून वाले थोड़ा सा वेट करेंगे। बस इस सेशन के माध्यम से मैं यही सेशन बताने, यही बताने की कोशिश कर रहा था। और बहुत सारे स्टूडेंट जैसे बोल रहे थे जून वाले की सर मेरा जल्दी से जल्दी अपडेट करवा दीजिए, यार ऐसे नहीं होता है, थोड़ा सा वेट करना ही होगा, ठीक है। तो आप सभी जो है ना थोड़ा सा वेट कीजिए जून वाले और दिसंबर वाले अभी के अभी अप्लाई कीजिए। और मैं कहूँगा कम से कम 10 से 15 रोज़ के बाद जून वाले आप अगर अपडेट नहीं आती है तो आप अप्लाई कर देना, ठीक है। 10 से 15 दिन के बाद बोल रहे हैं मैं, 15 दिन, 15 दिन मान लो, 15 दिन के बाद अप्लाई कर देना। अभी करेंगे तो कोई एक्शन लेने लेने वाला है। जहाँ तक कि हो सकता है कि अगर गुस्से, गुस्सा वाला टीचर मिल गया तो आपको मतलब कि ख़राब मार्क्स दे देगा। तो प्लीज़ ये सब थोड़ा सा सोचिए, ध्यान दीजिए, ठीक है। तो यदि आप, आपको फीलिंग्स है तो उसको भी फीलिंग्स है, उसके अगर आपका लोड है, यदि आपके पास लोड है कि सर मुझे इतना जल्दी एडमिशन लेना वगैरह वगैरह, तो उसके पास बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं और भी काम है, तो उसको थोड़ा सा आपको कोऑपरेट करना ही होगा, ठीक है। तो बस थोड़ा सा वेट कीजिए और टर्म इन एग्जामिनेशन दिसंबर 2021 वाले आप अभी के अभी कर दीजिए इसको अप्लाई, ओके। तो बस इस सेशन के माध्यम से मैं यही बताने की कोशिश कर रहा था और आई होप कि आप सभी मेरी बातों को समझ चुके होंगे मैं क्या बताना की, बताने की कोशिश कर रहा था, ओके। और असाइनमेंट वाले, असाइनमेंट वाले का भी जो मैंने एक इससे पहले जैसे दो दिन पहले मैंने एक अपडेट भी, मैंने एक वीडियो भी पोस्ट किया है कि किस तरह से अपडेट करवाएं, तो उसको ज़रूर आप देख के उसको अप्लाई कर दो, चाहे कोई सेशन के हो, दिसंबर के हो, जून के हो, अगर आपका सभी नहीं हुआ तो अभी अब कर दो, मेल कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, कर दीजिए, वो हो जाएगा, ठीक है। मैं उसका बारे में बोल रहा हूँ। और थोड़ा सा हर चीज़ का समय होती है, आपका ये असाइनमेंट का समय काफ़ी ज़्यादा हो गया है, तो आप ज़रूर अप्लाई कर दीजिए उसको, उस वीडियो को देख लीजिए। मैं उस वीडियो को उसे लिंक जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा और कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगा, ठीक है। आप उसको देख के अप्लाई कर दीजिए, ओके। तो आज के सेशन में बस इतना ही रहने देते हैं। मैं फिर से बता दे रहा हूँ, दिसंबर वाले अभी के अभी कर दीजिए अगर आपका अपडेट नहीं हुई है, और जून वाले थोड़ा सा वेट करें, ओके। अगर आप इसके अलावा आप खुद से कुछ एडवांस गिरी करते हैं तो आप अपने खुद जानेंगे, मैं सही तरीके से बता दिया क्या है सही है, ठीक है। तो आ, मैं इतना लॉन्ग वीडियो भी बना दिया इसके लिए, और मैं आपको पता ही होगा कि मैं A to Z, A to, A to Z मतलब डिटेल से सब कुछ एक एक करके बताता हूँ। ऐसा नहीं कि हवाबाजी में मार दिया उसके बाद समझ में आया कि नहीं आया, वो नहीं, मैं एक एक करके बताता हूँ, एक एक करके दिखाता हूँ, क्या करता हूँ, कैसे करता हूँ, सब कुछ दिखाता हूँ, इसलिए लॉन्ग वीडियो जाएगी, ठीक है। तो आप, आपको बस यही करना है, आप सभी अप्लाई कीजिए, ओके। और जिसका ऑल सब्जेक्ट आ चुकी है, ऑल कॉन्ग्रेचुलेसन्स, यदि किसी का नहीं आया तो उसके लिए एडवांस में कॉन्ग्रेचुलेसन्स, आपका जल्दी से जल्दी आ जाएगी। इस तरह से अप्लाई जरूर करेंगे तो हंड्रेड परसेंट आ जाएगी, ओके। ऐसे मैंने बहुत सारे स्टूडेंट का करवाया है, उसके बाद मैं आपको बोल रहा हूँ तो आपका भी आएगा, ओके। चलिए बस आज के सेशन में इतना ही रहने देते हैं। और सेशन कैसा लगा सो प्लीज़ दो कमेंट, उसके बाद वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिएगा। अगर चैनल में पहली बार आए हैं और पहली बार वीडियो देख रहे हैं, अगर चैनल को सब्सक्राइब भी नहीं किए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को जरूर हिट करना, ताकि जैसे ही इग्नू के कोई भी इन्फॉर्मेशन हो, कोई भी डाउट हो, कोई भी नोटिफिकेशन हो वगैरह कुछ भी हो, आपको टाइम टू टाइम अपडेट मिलते रहेगी, ओके। और अपने दोस्तों को भी शेयर ज़रूर करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए थैंक यू.